सो फ्रेंड्स ये हमारे पास T900 Ultra smart watch. अब आप लोग यहाँ पर करना क्या, सिंपल इस SMARTwatch को आप लोग यहाँ पर अपडेट कर देना होगा। अब जैसा आप लोग अपडेट करोगे, अपडेट करने के लिए आप लोग यहाँ पर करना है क्या, सिंपल आप लोग को ऊपर की तरफ स्वाइप करके आप लोग को इससे यहाँ पर स्कैन कर देना है। स्कैन करने के बाद आप लोग को सिंपली वहाँ से इसका ऐप्स को इंस्टॉल कर देना है। जैसे आपका आप लोग ऐप को यहाँ पर इंस्टॉल कर लोगे, ऐप को इंस्टॉल करने का तो वहाँ से आप लोग को सॉफ्टवेयर अपडेट यहाँ पर चेक कर लेना। अगर चेक हो तो आप लोग अपने SMARTwatch को अपडेट कर देना। अब जैसे आप लोग अपने SMARTwatch का यहाँ पर जो अपडेट कर दोगे एंड देन अपडेट करने के बाद जो है आप लोग को सिंपल यहाँ पर करना क्या है, इस games को यहाँ पर जो ओपन करना है। जैसे आप लोग यहाँ पर games को यहाँ पर ओपन करोगे, चलिए हम लोग यहाँ पर games को भी यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। ध्यान रहे फ्रेंड्स, आप लोग को यहाँ पर जो अपडेट करना होगा तब आप लोग यहाँ पे games को ओपन कर सकते हो। तो हम लोग जैसे इस games को यहाँ पे क्लिक करेंगे, अभी यहाँ पे देख सकते हो एक ही गेम है। आप लोग यहाँ पर करने का सिंपल अपने SMARTwatch को यहाँ पर फिर से एक बार बैक करके देन आप लोग को फिर से यहाँ पे गेम के ऊपर आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करोगे देन आप लोग का पहला जो गेम है आप लोग का थंडर फाइटर, वो आप लोग यहाँ पे खुल जाए कुछ इस तरीके से। एंड दूसरा गेम आप लोग को लगाने के लिए सिंपल आप लोग को यहाँ पे बैक आ जाना होगा। देन फिर से आप लोग ऐप के ऊपर चले जाना है। इससे पहले एक बार अपने SMARTwatch को रीस्टार्ट करना है, मैंने SMARTwatch को रीस्टार्ट कर लिया। देन हम लोग ऐप के ऊपर यहाँ पे चले जाएंगे। अब जैसे आप लोग ऐप के ऊपर जाओगे तो यहाँ पे देखो अपने SMARTwatch जैसे रीस्टार्ट करोगे तो यहाँ पर आप लोग को दो games देखने को मिल जाएंगे। एक तो हमारा ये games हो गया जो कि यहाँ पे कार वाला गेम है, एंड दूसरा भी गेम आप लोग यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। आप लोग यहाँ पे देखो दूसरा गेम हमारा यहाँ पर दिया गया है, जो कि यहाँ पे इस तरीके आप लोग यहाँ पे गेम देखने को यहाँ पर मिल जाते हैं। तो आप लोग तो यहाँ पर आप देख सकते हो। So hello friends, welcome to today's channel smartwatchclub. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं इस T900 Ultra या T800 Ultra smart watch में हम लोग किस तरीके से गेम को इंस्टॉल कर सकते हैं। मैंने ऐसा क्यों बोला कि आप लोग T900 Ultra, T800 Ultra smart watch जो रहता है वो दोनों ही सेम SMARTwatch है, सेम सेटिंग्स आप लोग यहाँ पे देखने को मिलते हैं, सब चीज़ इसका आप लोग यहाँ पर सेम दिया गया है। तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे चैनल पर न्यू था हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन वाले बटन को दबाकर उसको ऑल पर सेलेक्ट कर देना ताकि मेरे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सिंपल आप लोगों को करना है क्या, अगर आप लोग को भी यहाँ पर जो है T900 Ultra smart watch में games को इंस्टॉल करना है, बहुत लोग के मन में ये क्वेश्चन है हमारे SMARTwatch में games के यहाँ पे किस तरीके से हम लोग यहाँ पर जो इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आइए आप लोग यहाँ पर जान लो कि आप लोग को किस तरीके से इस SMARTwatch में games को यहाँ पर इंस्टॉल करना चाहिए। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर करना क्या है, इस SMARTwatch को एक बार अपडेट कर देना है। अब आप लोग अपडेट कैसे करना है, आप लोग को अपडेट करने के लिए इसके ऊपर क्लिक कर देना होगा। अब जैसे आप लोग इसको यहाँ पे ऊपर यहाँ पे क्लिक करोगे एंड उसका आप लोग एक स्कैनर शो होगा। ये स्कैनर आप लोग को यहाँ पे सिंपली अपने स्मार्टफोन से इसको स्कैन कर देना। आप जैसे आप लोग इस स्मार्टफोन से इसे स्कैन करोगे, स्कैन करने के बाद आप लोग को वहाँ पर जो वो ऐप आएगा ऐप को इंस्टॉल कर देना। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आप लोग वहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट को वहाँ पर चेक कर देना है। सिंपल भाषा में जाना जाए तो आप लोग को यहाँ पर जो इसे स्कैन करके आप लोग को वहाँ पर जो जो सा भी ऐप होगा उस ऐप को डाउनलोड कर देना है, SMARTwatch को कनेक्ट कर देना है एंड वहाँ पर आप लोग को सॉफ्टवेयर अपडेट SMARTwatch का चेक कर देना है।
तो उसके बाद जैसे आप लोग जो है सॉफ्टवेयर अपडेट करोगे अपने SMARTwatch का, सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद जो आप लोग को सिंपल जैसे अपडेट हो जाएगा SMARTwatch, तो एक बार आप लोग को सिंपली इस SMARTwatch को रिस्टार्ट कर देना होगा। तो चलिए हम लोग भी यहाँ पर SMARTwatch को इस तरीके से ऑफ कर देते हैं एंड दोबारा हम लोग इस SMARTwatch को यहाँ पर ऑन कर देंगे। अब हम लोग जैसे इस SMARTwatch को ऑफ ऑन करेंगे तो हमारा SMARTwatch अभी यहाँ पर ऑन हो रहा है। ऑन होने देंगे हम लोग फ्रेंड्स यहाँ पर। उसके बाद अब यहाँ पर देखो games अभी हम लोग आया है नहीं, वो अभी वहाँ पर पता चल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने SMARTwatch को रिस्टार्ट कर दिया एंड then हम लोग इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। अब जैसे हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, अब आप लोग को यहाँ पर कुछ यहाँ पे स्टेप फॉलो करना है जो मैं अभी आप लोग यहाँ पर बता रहा हूँ। इसके बाद आप लोग को सिंपल इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर आप लोग यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप लोग अबाउट सेक्शन के ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ से फ्रेंड्स आप लोग को फिर से एक बार यहाँ पे इस तरीके से इसके ऊपर आप लोग को यहाँ पे क्लिक कर देना होगा। अब जैसे आप लोग यहाँ पे इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करोगे, इसके बाद क्लिक करने के बाद जो आप लोग का सिंपली SMARTwatch restart हो जाएगा इस तरीके से। रिस्टार्ट होने के बाद अब आप लोग यहाँ पे सिंपली मेन मेन्यू के ऊपर यहाँ पे चले जाना है। इसे रीस्टार्ट करने के बाद जैसे आप लोग मेन मेन्यू के ऊपर यहाँ पे जाओगे तो आप लोग का पूरी तरीके से आप लोग का चेंज हो जाएगा स्टाइल, जो सब आप लोग का पहले वाला ऐप स्टाइल होगा वो आप लोग का इस तरीके से यहाँ पर चेंज हो जाएगा। एंड इसके बाद आप लोग यहाँ पे कुछ यहाँ पे करना है, वो आप लोग को यहाँ पे कुछ भी करना नहीं होगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आप लोग का एक यहाँ पे games आप लोग का यहाँ पर आ गया है। एक आप लोग का कार वाला games हो गया, दूसरा आप लोग का यहाँ पर ये games हो गया। किससे मैंने डाउनलोड किया था, इससे प्ले स्टोर के ऊपर क्लिक करके मैंने यहाँ पर जो है इस SMARTwatch के यहाँ पर डाउनलोड किया था। आप लोग स्कैनर के ऊपर क्लिक करके यहाँ से जो आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। आप लोग का स्कैनर भी अलग तरीके का आने लगा होगा क्योंकि यहाँ पर जो SMARTwatch अपडेट हुआ है उसी लिए ऐसा आ रहा है। अब आप लोग देखो इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से जो आप लोग कार games को बड़े आसान तरीके से यहाँ पर खेल सकते हो। ये जो कार गेम पहले बार आप लोग यहाँ पर खेलोगे तो आप लोग को यहाँ पर नॉर्मल लगने वाला है, पर ये गेम यहाँ पर नॉर्मल नहीं है। आप लोग जैसे ही यहाँ पे खेलते जाएगा उसी तरीके से यहाँ पर आता जाएगा। तो ये हमारा पहला गेम हो गया डाउनलोड। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं दूसरा गेम हम लोग का यहाँ पर कौन सा इंस्टॉल हुआ है। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर करेंगे बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद और हम लोग यहाँ पे देखें तो देख सकते हो यहाँ पर एक ये भी गेम यहाँ पे इंस्टॉल हो गया। तो कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पर जो है इसे भी यहाँ पर जो है खेल सकते हो। एंड यहाँ पर जो था एक और गेम था, हम लोग वहाँ पर एक और गेम को यहाँ पर देख लेते हैं। आप लोग यहाँ पर देख इस तरीके से आप लोग यहाँ पर जो है पॉइंट यहाँ पर बनने लगेगा। एंड हम लोग एक और गेम देख लेते हैं, इसे हम लोग बैक कर लेते हैं। तो हमारा एक और यहाँ पे गेम आ चुका है जो कि यहाँ पे फाइटर पायलट वाला आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो इस तरीके से अच्छा आप लोग जो है इस SMARTwatch में यहाँ पे games को इंस्टॉल कर सकते हो। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे खेलना होता है। यहाँ पर बड़े आराम से मैं यहाँ पे इस SMARTwatch में आपकी games के यहाँ पे खेल पा रहा हूँ, क्योंकि इसका टच भी काफ़ी ठीक ठाक है फ्रेंड्स। यहाँ पर जो है चाइना के SMARTwatch होने के बावजूद भी यहाँ पर काफ़ी यहाँ पे ठीक ठाक टच इसका आप लोग को देखने को मिल जाते हैं। तो आप लोग यहाँ पे गेम को खेल सकते हो। अब बहुत लोग के मन में यहाँ पर डाउट होगा कि मैंने जो है इस SMARTwatch में games को कैसे इंस्टॉल कर लिया। ये तो है T900 Ultra smartwatch, तो आखिर में आप लोग मैंने जो यहाँ पे इंस्टॉल किया गेम को, ये गेम इंस्टॉल हुआ कैसे आखिर में, क्या ये रियल में गेम इंस्टॉल हुआ है? तो मैं आप लोग को क्लियरली बात बता देना चाहता हूँ, ये जो SMARTwatch मैंने अभी जो गेम इंस्टॉल किया, ये SMARTwatch में गेम इंस्टॉल होता ही नहीं है। ये जो है मेरे पास T900 Ultra smartwatch ही है और इस SMARTwatch में जो है आप लोग गेम को इंस्टॉल नहीं कर सकते हो। अब बात आता है कि गेम को इंस्टॉल नहीं कर सकते तो पहले यहाँ पे गेम को कैसे यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया गया। तो यहाँ पर देखो, जैसे कि मैंने आप लोग को बोला था, आप लोग को सिंपल यहाँ पे करना क्या है गेम को इंस्टॉल करने के लिए ऐप स्टोर पे क्लिक कर देना है। ये मैंने सही बोला, आप लोग को ऐप स्टोर पे क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ से ऐप इंस्टॉल करना होगा, जो सा भी आप लोग का होगा वहाँ से जैसे आप लोग ऐप को इंस्टॉल करोगे, जैसे आप लोग का जो सा भी ऐप से कनेक्ट होता है, देन आप लोग यहाँ पर जैसे ऐप इंस्टॉल कर लोगे SMARTWATCH को स्मार्टफोन में, तो उसके बाद आप लोग को यहाँ पे करना क्या है, सिंपल आप लोग को जो है इस SMARTWATCH को उस ऐप के जरिए कनेक्ट कर देना, यानी कि स्मार्टफोन से कनेक्ट कर देना है। अब जैसे आप लोग स्मार्टफोन से इसे कनेक्ट कनेक्ट करते हो, कनेक्ट करने के बाद जो आप लोग वहाँ पर इसमें चेक करना है कि हमारा यहाँ पर जो है SMARTWATCH T900 Ultra में सॉफ्टवेयर अपडेट आया है या नहीं। अगर आप लोग को वहाँ पर SMARTWATCH में सॉफ्टवेयर अपडेट आया है तो आप लोग सॉफ्टवेयर अपडेट कर लो। ऐसा नहीं मैं बोला था कि यहाँ पर सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर को अपडेट करने के बाद आप लोग का ये मेनू यहाँ पर चेंज हो जाएगा, सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। मैंने इस तरीके आप लोग यहाँ पर सोच रहे हो कि इसने इन्होंने तो ऐसा बोला है कि आप लोग जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे सॉफ्टवेयर डाउनलोड करोगे तो आप लोग का इस तरीके से चेंज हो जाएगा। मैंने बोला, मैंने यह नहीं बोला कि आप लोग जो इस SMARTWATCH गेम को इंस्टॉल ही यहाँ पे कर सकते हो। अब बात जानो कि मैंने यहाँ पे कर क्या रहा था। तो जैसे आप लोग इसके ऊपर क्लिक किया, यहाँ तो आप लोगों ने ऐप को इंस्टॉल करके इसे कनेक्ट कर लिया। कनेक्ट करने के बाद आप लोगों ने इसे सॉफ्टवेयर को भी अपडेट कर लिया। अब तब पर भी आप लोग का SMARTWATCH में games के ऊपर क्लिक करते हो तो ओनली आप लोग का फाइटर पायलट आ रहा है। आप लोगों ने थंबनेल पे देखा होगा फाइटर पायलट है, देन यहाँ पे आप लोग का कार गेम है, देन आप लोग का फ्लैपिंग बर्ड, यहाँ पे इस तरीके से आप लोग यहाँ पे गेम देख पा रहे होगे। पर वो जो है फेक है। ओनली आप लोग का इस SMARTWATCH T900 Ultra में फाइटर पायलट ही गेम यहाँ पर इंस्टॉल है, जो कि आप लोग देख सकते हो। आप लोग यहाँ पर जो है इस SMARTWATCH में थर्ड पार्टी आपको इंस्टॉल नहीं कर सकते हो। अगर आप लोग सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद अगर आ जाता है तो आप लोग कर सकते हो, पर 90% या 95% यहाँ पे चांस है आप लोग का सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद भी इस SMARTWATCH में गेम इंस्टॉल करने का कोई सा भी आप लोग को सोर्स नहीं मिलने वाला है। ये क्योंकि ये जो SMARTWATCH है, आप लोग इस SMARTWATCH में कुछ भी जीबी तक आप लोग को रैम नहीं मिलता, यानी कि आप लोग को थोड़ा सा अगर इसमें रैम दे दिया गया होता तो इससे आप लोग जो है इस SMARTWATCH में गेम को इंस्टॉल कर सकते। पर यहाँ पर जो है इस SMARTWATCH के ऐप जिससे आप लोग इसे कनेक्ट करते हो उससे आप लोग जो है गेम को इंस्टॉल नहीं कर सकते। अब बात आती है कि मैंने यहाँ पर कौन सा SMARTWATCH दिखा था, तो ये था मेरे पास MT78 Ultra। यहाँ पर देखो दोनों SMARTWATCH आपको सेम लग रहा होगा देखने में, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो एकदम आप लोग को सेम टू सेम दोनों SMARTWATCH लग रहे हैं। कौन है T900, कौन है T800, कौन है MT78 Ultra। आप लोग कंफ्यूज ही हो गए क्योंकि यहाँ पर जो दोनों SMARTWATCH same to same आप लोग को देखने को मिल रहे हैं। पर अगर यहाँ देखा जाए तो यहाँ आप लोग यहाँ पर देखो ये दोनों ही अलग है इसके, पर यहाँ पर इसका वर्क नहीं करता, पर इसका यह वहाँ पर जो है वर्क करता है। चलिए हम लोग छोड़ते हैं इस बात को। पर यहाँ पर देखो जो मैंने अभी आप लोगों को दिखा रहा था SMARTWATCH, वो था MT78 Ultra SMARTWATCH, जिसे कि मैंने बोला था आप लोग जैसे अपने SMARTWATCH में सॉफ्टवेयर को अपडेट करोगे, सॉफ्टवेयर को अपडेट करने के बाद आप लोग का मेनू स्टाइल यहाँ पर चेंज हो जाएगा। पर वैसा नहीं है, आप लोग जो सॉफ्टवेयर भी अगर अपडेट करते हो तो हो सकता है कि हल्का आप लोग का चेंज हो, पर उतना चेंज नहीं होने वाला। आप लोग का जैसा SMARTWATCH है, जैसा ऐप है, वैसा ही रहने वाला है। आप लोग का कुछ भी चीज़ यहाँ पे चेंज नहीं होगा। चेंज होगा क्या, अगर आप लोग का थोड़ा सा हैंग कर रहा होगा SMARTWATCH या बग फिक्स्ड आप लोग का ये कर सकता है, जैसे आप लोग का स्पीकर का वॉल्यूम हल्का सा आप लोग का इंक्रीज कर सकता है, ज़्यादा कुछ ये करने वाला है नहीं।
आप लोग सोच रहे हो इसे अपडेट करने के बाद हमारा इस तरीके का आ जाएगा, तो वैसा यहाँ पर जो बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, क्योंकि ये जो है M T seventy eight ultra smart watch है, उसीलिए मैंने आप लोग को यहाँ पर दिखा दिया। इस SMARTwatch में आप लोग को दो गेम देखने को मिलता है, एक यहाँ पर ये हो गया एंड then आप लोग को दूसरा गेम आप लोग को यहाँ पर ये देखने को मिलता है। आप लोग सोच रहे हो कि हमारे smart watch T900 Ultra में गेम इंस्टॉल हो गया, अब हम लोग कर लेते हैं, पर ऐसा बात नहीं है। एक और मैंने बात बोला था, वो यह है कि मैंने यहाँ पर जो आप लोग को बोला था कि यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर देना है, अबाउट के ऊपर क्लिक करके आप लोग को इसे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप लोग को इससे फ्रेंड्स कुछ होने वाला है नहीं, मैंने इसे झूठ बोला था कि आप लोग इसके ऊपर क्लिक करो, यहाँ से आप लोग का स्टार्ट हो जाएगा, रिस्टार्ट डिवाइस हो जाएगा, पर रिस्टार्ट नहीं होगा, ये आप लोग का ऑफ हो जाएगा। इसके ऊपर मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक किया था, अगर आप लोग वीडियो को दोबारा पीछे करके देखो तो मैंने इस बटन को एक बार यहाँ पे क्लिक किया था। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो था हमारा SMARTwatch इस तरीके से यहाँ पर जो है ओपन हो गया था। तो आप लोग यहाँ पर समझ ही गए होंगे कि इस T900 Ultra smart watch में हम लोग यहाँ पर गेम को इंस्टॉल नहीं कर सकते। बहुत लोग के मन में कन्फ्यूज़न है, बहुत लोग का कमेंट भी आता है इस SMARTwatch में गेम इंस्टॉल होता है या नहीं। तो आप लोग जो है इस SMARTwatch में गेम को इंस्टॉल नहीं कर सकते हो। बात करते हैं इस M T seventy eight ultra smart watch की, तो जो SMARTwatch रहता है उसमें अगर पहले से गेम इंस्टॉल किया रहता है तो उसी को आप लोग खेल सकते हो। जैसे इस SMARTwatch में दो गेम है, ये कार वाला हो गया, देन मॉस्किटो वाला हो गया। आप लोग जो इस SMARTwatch में इंस्टॉल नहीं कर सकते गेम, क्यों नहीं? क्योंकि यहाँ पर जो है आप लोग को यहाँ पर कुछ भी यहाँ पर जो है नहीं मिलता है। अगर ऐप में इसका जाओगे तो वहाँ पर आप लोग को कहीं पर भी नहीं दिया गया है कि आप लोग गेम को ऐड कर सको। ओनली इसमें दिया गया है कि आप लोग स्पोर्ट्स मोड को ऐड कर सकते हो, पर गेम को नहीं ऐड कर सकते हो। अगर गेम ऐड करना है तो आप लोग फायरबॉल साइक्लोन था, उस SMARTwatch में यहाँ पर जो था गेम ऐड होता था, पर अब हो सकता है उसमें भी गेम नहीं ऐड हो पा रहा होगा, क्योंकि यहाँ पर जो उसका भी सॉफ्टवेयर अलग अलग आता है, पर उसमें फ्रेंड्स गेम ऐड होता था। जब वो न्यू लॉन्च हुआ था फायरबॉल साइक्लोन, तो उसमें जो राउंड कलर का था, राउंड तरीके का SMARTwatch था, उसमें आप लोग यहाँ पर गेम को ऐड कर सकते थे, क्योंकि उसमें दिया गया था फीचर कि आप लोग जो है ऐप से कनेक्ट करो, वहाँ से आप लोग गेम को इंस्टॉल कर सकते हो इस SMARTwatch में। अब जिस SMARTwatch के ऐप में दिया रहेगा ऑप्शन तो उसी में न कर सकते हो। इन दोनों SMARTwatch में थोड़े दिया गया है कि आप लोग जो है इसे कनेक्ट करो एंड देन अपने SMARTwatch में गेम को इंस्टॉल कर लो, ऐसा तो नहीं है। इन दोनों SMARTwatch में आप लोग को यहाँ पर ऐप्स में कहीं पर भी गेम को ऐड करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। पर ये जो SMARTwatch है M T seventy eight ultra, इसमें एक फीचर देखने को मिलते हैं। वो फीचर यह है कि आप लोग जैसे SMARTwatch को कनेक्ट करते हो एंड देन आप लोग को इस SMARTwatch में एक जी बी का इंट एक G B friends, sorry friends, यहाँ पर आप लोग को जो है इस SMARTwatch में वन जी बी का आप लोग को इंटरनल स्टोरेज यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है, जिसके कारण कि आप लोग जो है इस SMARTwatch में यहाँ पर जो है म्यूजिक सबको भी यहाँ पर स्टोर कर सकते हो। पर इसका तो ये मतलब नहीं हम लोग म्यूजिक स्टोर कर लिए तो इस SMARTwatch में हम लोग गेम भी डाउनलोड कर लेंगे, ऐसा नहीं है। आप लोग जो है इस SMARTwatch में भी गेम को यहाँ पर इंस्टॉल नहीं कर सकते हो। और बात करते हैं T900 Ultra या T800 Ultra, आप लोग दोनों ही SMARTwatch में गेम को इंस्टॉल नहीं कर सकते हो। जो सभी आप लोग को गेम दिया गया है वही आप लोग खेलो, अदरवाइज आप लोग दूसरा SMARTwatch परचेज कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching, please like and subscribe and see you friends.